Hi everyone, welcome back to my channel. So, आज का जो वीडियो है वो एक ब्लॉग वीडियो है और आज का वीडियो थोड़ा सा स्पेशल भी है वो मैं बताती हूँ क्यों क्योंकि आज मेरी विनी का सेकंड बर्दे है इसलिए तो मैंने सोचा क्यों ना एक ब्लॉग शूट किया जाए विनी का जो बर्दे है वो हम बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से सेलिब्रेट नहीं कर रहे हैं विकाज विनी के जो पापा है वो आउट अफ ताउन है इस वज़े से तो हम घर में ही ऐसे छोटा मोटा सेलिब्रेट कर लेगे कि कटिंग कर लेगे बट मैंने अपने जो नेवर हैं उनको बुलाया हुआ है विनी के बर्दे पे और उनको मैंने खाने पे भी इन्वाइट किया है तो अभी मैं सुबह से बीजी थी इसलिए मैं शूट भी नहीं कर पा रही थी क्योंकि मैं थोड़ा खाने के लिए बना रही थी जो मैंने इंवाइट किया था उनके लिए कुछ तो मैंने खाने में खीर बनाई है चोले बनाये हैं और आलु गोवी की सबजी भी बनाई है रायता बनाया है पुलाव भी बनाया है तो केक कटिंग के बाद हम सब लोग मिलके खाना खाएंगे और अभी विनी के बर्दे पे मेरी भाबी जो है वो जरूर मेरे साथ में है तो फिर भी मुझे थोड़ा अच्छा लग रहा है अकीला महसूस नहीं हो रहा है तो अल्मोस्ट शाम हो गई है शाम के पांच बच चु कोई था ही नहीं तो बड़ा केक मंगा के मैं क्या करती बेस्ट होता और और केक कटिंग जो है विनी की वो हम छे साड़े छे तक कर लेंगे विकर्ज मेरी जो फ्रेंड है आंटी की बेटी उसकी आज नाई द्यूटी है तो उसको साथ बजे चले जाना है इसलिए मैं थोड आटी हो जाती हों विनी को भी रैडी कर देती हूं तब तक तीनों तयार होंगे तो आल्मोस्ट 6 बच जाएंगे और मैंने उनको झेह शाड़े चेसे पे भी बुलाया है तो को लोग भी आ जाएंगे तो जब हम लोग अब केटी मैं करेंगे तब मैं आप लोग से मिलूघ asks टिल दिनर भा बाइ को के यह से धिलुँग की तो अब निर्ट थोड़ा बेटी मेरी बातलुक सोच रहे होगे इसके बढ़डे वाले दिन लड़की को कैसे रखे हूँ बढ़ा बिजी थी अब मैं अपनी बिटिया को रानी बिटिया बना देती हूँ तो चलो हम लोग रेडी हो लेते हैं उसके बात आप लोगों से मिलते हैं हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक अगें तो हमने विनी का बढ़डे है वो अल्रेडी सेलिब्रेट कर दिया है मैंने बोला था कि मैं आपको शूट करके दिखाऊंगी मैंने कुछ शूट किया है बट मैं कंटिनियूसली शूट नहीं कर पाई विकरज मैंने सारा कुछ प्रपेर कर लिया था और मेरी जो फ्रेंड है मैंने बताया था उसको साथ बजे नाइट ग्यूटी पर जाना था तो हाँ लेट हो रहे थे इसलिए वो जल्दी आगी तो हमने जल्दी के कटिंग करी थोड़ा बहुत मैं कुछ शूट कर पाई यह बर्डे का ऐसा कुछ खास नहीं है तो वह मैं आपको इस वीडियो के आगे जो क्लिप्स आपकर लोगी और जब उनोग आ गए थे तो मैं पूरी तरह से तयार भी नहीं हो पाई थी अल्मोस्ट हो गई थी बट मैं लिप्स्टिक नहीं लगा पाई थी तो अभी मैं लिप्स्टिक लगाई हुई है उसके बाद मैं आप लोगों से बात कर रही हूँ तो आगी का वीडियो आप एंजोई कीजिए तो फ्रेंट्स यहाँ पर मेरी जो आँटी है नेबर वो विनी का यहाँ पर ठीका कर रही है कुम कुम हल्दी चावल और फूल से और उन्होंने मेरा भी यहाँ पर ठीका किया था बोल रही थी ममी का भी ठीका करना चाहिए तो यहाँ पर आँटी ने ठीका किया उसके बाद हम लोगों ने केक कटिंग की जैसा कि आप देख रहे हो आँटी मेरा भी ठीका कर रही है तो यहां पे बहुत ज़्यादा लोग नहीं है हम थोड़े ही जने हैं यहां पे और एक्चुली विनी की पापा भी नहीं है न तो उन्हें बहुत मिस्स कर रहे है और अगर वो होते तो मेभी हम और बैटर और और अच्छे से विनी का बर्दे सेलिब्रेट करते बड़ चोटी सी विनी के लिए तो इतना ही बहुत है अभी पिचारी समझदार तो है नहीं है उसे इतना ही बहुत लग रहा होगा बलून्स लगे हुए थे तो उन्हें देखे भी वो बहुत खुश हो रही थी ममा बलून तो विनी मेरी बहुत खुश हुई अपने बर्डे वाले दिन और एक चीज मुझे सबसे अच्छी लगी कि उसने अपना बर्डे का केक खाया वरना वो केक जो है वो बिलकुल भी नहीं खाती है मैंने पहले भी उसे केक खिलाया वो बिलकुल भी केक नहीं खाती है तो ऐसे ही हमने एंजॉई किया तो फ्रेंट्स आपने देखा जो कुछ भी हमने छोटा मोटा सेलिब्रेशन किया वो इसी तरह से हम लोगों ने सेलिब्रेट किया विनी का बर्डे विनी से हाइ मैं लेट हो रहा था उसको हॉस्पिटल जाना था वो हॉस्पिटल में जॉब करती है तो मैंने जो खाना बनाया था उसने बोला कि मुझे दे दो मैं पैक करके ले जाओंगी मिनी एक सेकेंड तो मैंने उसका और आंटी को मतलब सारा कुछ खाना लगा के उनको घर भेज़ दिया बट अभी हम लोगों ने खाना नहीं खाया है तो अब मैं आपसे मिलती हूँ जब खाना वाना खाऊं तब मिलती हूँ तो अभी मैं फटाफट थोड़ा गर्म गर्म पूरियां बना लेती हूँ उसके बाद आप लोगों से मिलती हूँ हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक जैसा कि मैंने कहा था कि जब मैं डिनर करूंगी तब आप लोगों से मिलोगी तो फाइनली पूरियां हमने बना ली है और मैं आपके दिखाती हूँ कि क्या बनाया है असी नॉर्मल बनाया है कुछ खास नहीं बनाया है ओक चलो देखते हैं तो यहां पे मैंने बनाई है चोले की सद्जी और यह सूखे गोभी आलू और यह खीर है और पूरी है और यह थोड़ा सा मैंने पुलाव बनाया है और यह थोड़े से पापड है बस इतना ही बनाया बहुत कुछ खास नहीं बनाया है सो अब हम अपना दिलर कर लेते हैं से पहले की पूरिया ठंडी हो मैं खादूंगी और विनी को भी खिला दूंगी सो आप लोगों को मेरा यह विनी का जो बड़े वाला चोटा मोटा सा लॉग है यह पसंद आया होगा बिकाज मुझसे मैं अकेले थी मुझसे जितना बना मैं नहीं कर पाई विनी के पापा होते तो में भी हम कुछ और प्लान करते अब वो नहीं थे इसलिए मैंने अगेले ही सेलिब्रेट करने का सोचा बट इस ओके लेकिन ऐसा दो बार हो चुका है मतलब यह विनी का second year birthday है जो विनी का first year birthday था उसमें भी विनी के पापा नहीं है वो out of town थे on duty तो वो बटे मैंने जहासी में सेलिब्रेट किया तो ताइम पे मैं जहासी में थी और इस बार भी वो नहीं है तो ठीक है it's okay बट जब वो आएंगे तब हम फिर से थोड़ा सा उ I hope आप लोगों को मेरा यह जो ब्लॉग है मेरी विनी के birthday का blog है वो आप लोगों को पसंद आया होगा और मैं चाहती हूं कि आज 10 जनेवरी को मैं यह ब्लॉग शूट कर रही हूं Bikaz विनी का birthday जो है वो 10 जनवरी का है तो मैं चाहती हूं कि आप लोग भी मेरी विनी को ढह सारी ब्लेसिंग्स दे मुझे बहुत अच्छा लगेगा और मैंने जल्दी जल्दी ही सब के कटिंग वगेरा की मेरी प्रेंट आटी लोग आ गें धीना घर पे और उस टाइम में पूरी तरह से रेडी भी नहीं हो पाई थी जैसा कि आपने वीडियो में देखा होगा मैं सब कुछ मैंने कर लिया था बट मैं लिप्स्टिक अप्लाइम नहीं कर पाई थी इसलिए में बहुत और बहुत और मैं लिप्स्टिक लगा लेती हूं कोई पाब नहीं तो बस यही था आज का ब्लॉग आपनों को अच्छा लगा हो तो अब मैं मिलूँगी आपसे अपने अगले वीडियो में तिल देन बाबाई टेक क्या गुद नाइट